हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Practice Set No-8, ठीक है, मैथ का Practice Set No-8, जो आज का सबसे पहला सवाल होगा, ठीक है। और हम लोग आज करीब 12 से 15 सवाल करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला आज क्लास। तो कॉपी और पेन लेके तैयार हो जाइए। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला सवाल से। तो देखिए, सबसे पहला सवाल है ए इक्वल टू ग्यारह, बी इक्वल टू नाइन हो तो A square plus B square plus A B बटा ए क्यू माइनस बी क्यू का मान क्या होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ आपको दे क्या दिया है, ए इक्वल टू ग्यारह, बी इक्वल टू नाइन। अब यहाँ आपको पुट करना है, ठीक है। लेकिन पुट करने से पहले आप देख रहे होंगे ए क्यू और बी क्यू, यानी कि A cube minus B Q. तो आपको ए क्यू और माइनस बी क्यू का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, जाना चाहिए। जैसे कि A cube minus B Q formula होता है A minus B into A square plus A B plus B square. क्या होता है, A cube minus B cube, A minus B, A square plus A B plus B square, ठीक है। फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, बिना फॉर्मूला का सवाल नहीं बनने वाला है, ठीक है। तो फॉर्मूला याद हो गया, ठीक है। क्या है, A minus B into A square plus A B plus B square. अब आप इसके जगह आप लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ आप लिख लीजिए A square plus B square plus A B ऊपर है, ठीक है, नीचे ए क्यू की जगह A cube minus B cube की जगह इसको लिख सकते हैं A minus B A square plus A B plus B square. लिख लीजिए यहाँ पे A minus B into A square plus A B plus B square. अब यहाँ पे देख रहे होंगे A square plus B square plus A B, A square plus B square plus A B, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। नीचे क्या बचेगा, वन बटा ए माइनस बी, ठीक है। क्या बचेगा, वन माइनस ए बटा बी। अब देखिए ए का मान कितना है ग्यारह और बी का मान नाइन है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए वन बटा ग्यारह माइनस नाइन, तो क्या बचेगा, वन बाई टू। ये मेरा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। अगर आपको ये फार्मूला नहीं होता तो आप इसको वैल्यू पुट करते थे, ग्यारह का क्यों निकालना पड़ता और नाइन का क्यों निकालना पड़ता, जो थोड़ा सा लेंदी हो जाता, ठीक है। तो मेरा ऑप्शन नंबर क्या है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं था, A cube minus B cube, ये फार्मूला आप नोट कर लीजिए कॉपी पे, ठीक है। A cube minus B cube, A minus B, A square plus A B plus B square, ठीक है। मैंने यहाँ पुट कर दिया इसकी जगह, ये दोनों कैंसिल हो गया तो ए माइनस बी बचा, वन बटा ए माइनस बी, ए का मान ग्यारह और बी का मान नाइन, ग्यारह में से नौ गया तो वन बाई टू, ये मेरा आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सेकंड नंबर सवाल। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, दो संख्याओं के मासा तथा लासा क्रमशः आठ तथा अड़तालीस है, ठीक है। दो संख्याओं के क्रमशः मासा तथा लासा जो है आठ और अड़तालीस है, यदि उनमें से एक संख्या चौबीस है, ठीक है, उनमें से एक संख्या चौबीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी, ठीक है। देखिए सवाल को बताने से पहले एक फार्मूला जानिए, ठीक है। फार्मूला होता है एलसीएम गुने एचसीएफ, ठीक है, एलसीएम गुने एचसीएफ इक्वल टू पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, क्या होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, ठीक है। ये फॉर्मूला को आप लोग नोट कर लीजिए। फॉर्मूला होता है एलसीएम गुने एचसीएफ इक्वल टू, यानी कि बराबर होता है, ठीक है, बराबर होता है पहली संख्या के दूसरी संख्या के बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए मेरा एलसीएम और एचसीएफ दिया हुआ है आठ और अड़तालीस है, यानी कि एलसीएम है अड़तालीस, ठीक है, एलसीएम अड़तालीस है और एचसीएफ कितना है, तो एचसीएफ है आठ। उनमें से एक पहली संख्या यानी एक संख्या चौबीस दे दिया है, ठीक है, तो एक संख्या जो पहली संख्या है वो चौबीस दे दिया है और दूसरी संख्या निकालनी है, ठीक है, दूसरी संख्या क्या करनी है, निकालनी है। तो यहाँ से आप काट दीजिए, आठ से कितना बार में, आठ से अड़तिया चौबीस और सोलतिया अड़तालीस, यानी कि कितना आ जाएगा, जो दूसरी संख्या आएगा मेरा, दूसरी संख्या कितना आ जाएगा मेरा सोलह, ठीक है। ऑप्शन में देख लीजिए कितना है, डी ऑप्शन सोलह। यानी सवाल था दो संख्याओं के मासा तथा लासा क्रमशः आठ और अड़तालीस है, यदि उनमें से एक संख्या चौबीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी। एक फॉर्मूला है एलसीएम गुने एचसीएफ, ठीक है, ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए, एलसीएम गुने एचसीएफ इक्वल टू पहली संख्या गुने दूसरी संख्या। एलसीएम दिया था अड़तालीस, एचसीएफ आठ, पहली संख्या चौबीस, दूसरी संख्या निकालनी थी तो बस मल्टीप्लाई कर दीजिए, दूसरी संख्या कितना हो जाएगा सोलह, ठीक है। वीडियो जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, थ्री नंबर सवाल। नेक्स्ट देखते हैं थ्री नंबर सवाल, ठीक है। थ्री नंबर सवाल बोल रहा है zero point one two five plus zero point two seven, ठीक है, zero point two five minus zero point one five plus zero point zero nine, ठीक है। ये आप पॉइंट देकर घबराइए मत, कुछ नहीं है, आपको फॉर्मूला एक हम इससे पहले बताए थे A cube minus B cube का, ठीक है, A cube minus B cube का क्या बताए थे, A cube minus B cube होता है A cube minus B cube A minus B into A square plus A B plus B square, ठीक है। यहाँ पे आपको दे दे A cube plus B cube, A cube plus B cube क्या होता है, A plus B into A square minus A B plus B square, ठीक है। A cube plus B cube, A plus B A square minus A B plus B square, ये दोनों फॉर्मूला नोट कर लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, एक सौ zero point one two five है, ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव का क्यूब, जब जीरो पॉइंट फाइव का क्यूब कीजिएगा तो zero point one two five आएगा, ठीक है, प्लस इसको लिख सकते हैं सत्ताईस, यानी तीन का क्यूब सत्ताईस होता है, तो जीरो पॉइंट यानी पॉइंट के बाद दो जीरो, ठीक है, तो जीरो पॉइंट थ्री का क्यूब क्यू लिख सकते हैं बटा, ठीक है। यहाँ देखिए zero point, zero point two five इसको लिख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर तो zero point two five minus यहाँ पर लिख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट थ्री, जब दोनों को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना आएगा, zero point one five plus zero point zero point zero nine यानी कि ज़ीरो पॉइंट थ्री का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे तोड़िए, A cube plus B cube, A cube plus B cube, तो क्या लिख सकते हैं, A plus B into A square minus A B plus B square, ठीक है। तो लिख सकते हैं ए ए ए प्लस बी, तो यहाँ क्या लिख सकते हैं zero point five plus zero point three, ठीक है। उसके बाद A square minus A B plus B square, तो ए स्क्वायर यानी कि जीरो पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है, इसको बड़ा ब्रैकेट में डाल दीजिए, जीरो पॉइंट फाइव का whole square minus A B, तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव गुने zero point three plus B square यानी कि जीरो पॉइंट थ्री का जीरो पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है, बटा अब देखिए यहाँ पे वही लिख दीजिए जीरो पॉइंट फाइव का whole square minus zero point five गुने zero point three plus zero point three का जीरो पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर। ये देखिए दोनों सेम है, ठीक है, दोनों कट जाएगा, क्या होगा, दोनों कट जाएगा। अब बचेगा क्या, zero point five plus zero point three, तो जो दोनों को जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट एट। ये मेरा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। ऑप्शन में क्या है देखिए यहाँ पे जीरो पॉइंट एट यानी कि ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ये कुछ करना नहीं था, इस फार्मूला पर आप लगा दीजिए ए की A plus A cube plus B cube, ठीक है, A plus B A square minus A B plus B square. यहाँ पे देखिए A cube plus B cube यहाँ पे तोड़ दिए, A plus B into A square minus A B plus B square, दोनों कैंसिल हो जाएगा, बचेगा zero point five plus zero point three. जब दोनों को जोड़िएगा तो कितना आएगा, zero point eight, option number C था, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी। नेक्स्ट देखते हैं फोर नंबर, नेक्स्ट है फोर नंबर सवाल, ठीक है। फोर नंबर सवाल है दो सौ छप्पन गुने दो सौ छप्पन, ठीक है, माइनस एक सौ चवालीस मल्टीप्लाई एक सौ चवालीस बटा एक सौ बारह, ठीक है, इसको सॉल्व करना है। तो देखिए आप इतना मल्टीप्लाई मत कीजिए, बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। आपको एक फार्मूला याद होना चाहिए, फार्मूला है A square minus B square होता है A plus B into A minus B, क्या होता है, A square minus B square A plus B into A minus B. यहाँ देखिए ए स्क्वायर, ठीक है, क्या लिख सकते हैं इसको, ए मान सकते हैं, यानी दो सौ छप्पन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है, दो सौ छप्पन दो बार गुणा दो सौ छप्पन का होल स्क्वायर माइनस एक सौ चवालीस का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है, एक सौ चवालीस का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, बटा कितना है एक सौ बारह। अब देखिए A square minus B square, तो A square minus B square A plus B into A minus B, यानी एक बार जोड़ेंगे एक बार घटाएंगे, ठीक है। तो दो सौ छप्पन प्लस एक सौ चौवालीस, यानी एक बार जोड़िए कि एक बार क्या कीजिए घटा दीजिए, दो सौ छप्पन माइनस एक सौ चौवालीस, ठीक है, उस फार्मूला पर तोड़ दिए, बटा कितना हो जाएगा एक सौ बारह।
अब देखिए दो सौ छप्पन प्लस एक सौ चौवालीस जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, छः चार दस के शून्य हाथ में रहा एक, पाँच चार नौ एक दस के शून्य हाथ में रहा एक, तीन एक चार, यानी कि चार सौ। मल्टीप्लाई दो सौ छप्पन में एक सौ चौवालीस हटाइएगा तो छः में से दो गया तो दो, छः में से चार गया तो दो, पाँच में से चार गया तो एक, और एक दो में से एक गया तो एक, यानी कि बटा कितना आ जाएगा एक सौ बारह। अब देखिए एक सौ बारह से एक सौ बारह कैंसिल, क्या बच गया चार सौ। ये मेरा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी चार सौ। कुछ नहीं करना था, A square minus B square, A plus B into A minus B, ठीक है, उसे बाद तोड़ दिए, दो सौ छप्पन का होल स्क्वायर, एक सौ चौवालीस का whole square, A plus B into A minus B, एक बार जोड़ेंगे एक बार घटाएंगे, ठीक है, जोड़ेंगे एक सौ बारह घटाएं तो ठीक है, एक सौ बारह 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 कैंसिल, एक सौ बचा कितना चार सौ, यानी कि इसका आंसर चार सौ, ठीक है। एक बार लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी कीजिए। नेक्स्ट देखते हैं फाइव नंबर सवाल, ठीक है, नेक्स्ट है फाइव नंबर सवाल, ठीक है। देखिए फाइव नंबर सवाल बोल रहा है, यदि किसी क्रय मूल्य, क्रय मूल्य यानी कि सीपी कॉस्ट प्राइस, कोई वस्तु का दाम, ठीक है, तथा विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस का रेशियो यानी कि अनुपात दस अनुपात ग्यारह हो तो लाभ प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। देखिए क्रय मूल्य यानी कि सीपी, आपको क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य आना चाहिए। सी क्रय मूल्य यानी कि cost price, cost price CP, विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस, जिस वस्तु को बेचते हैं वो मेरा विक्रय मूल्य कहलाएगा, और जो किसी वस्तु का दाम है, कीमत है, वो मेरा कॉस्ट प्राइस है यानी कि हाँ, क्रय मूल्य, ठीक है। तो मेरा लाभ परसेंट पूछ रहा है यानी कि कितना हुआ, यानी कोई वस्तु का दाम है और कोई वस्तु का दाम और विक्रय मूल्य का दाम, ठीक है, वो अनुपात में दिया हुआ है। तो देखिए कितना दिया हुआ है, यानी कि सीपी, सीपी और एसपी, ठीक है, कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, ठीक है, अनुपात कितना दिया हुआ, दस अनुपात ग्यारह, कितना है दस, यानी कि दोनों का जो अनुपात है वो दस अनुपात ग्यारह है, ठीक है, कितना है ग्यारह, यानी कोई वस्तु का दाम दस रुपया है, आप ही बताइए कि कोई वस्तु का दाम है दस रुपया और उसको हम बेच रहे हैं ग्यारह रुपया में, ठीक है, तो मेरा प्रॉफिट कितना होगा, एक रुपया प्रॉफिट होगा। सिंपल सी बात है, यहाँ पे कोई वस्तु का दाम है दस रुपया, ठीक है, और उसको हम बेच रहे हैं ग्यारह रुपया में, तो प्रॉफिट कितना होगा, एक रुपया प्रॉफिट होगा। किस पे प्रॉफिट होगा, सीपी पे होगा। आप हमको बताए थे कि जब भी लाभ और हानि होता है वो हमेशा क्रय मूल्य पे होता है, यानी कि कॉस्ट प्राइस पे होता है, ठीक है। तो मेरा सीपी कितना है दस रुपया, यानी कि दस रुपया पे लाभ हो रहा है ना, दस रुपया पे एक रुपया लाभ हो रहा है, ठीक है। हमको क्या निकालना है, लाभ प्रतिशत, ठीक है, लाभ परसेंट, ये मेरा क्या निकलेगा, लाभ परसेंट, ठीक है। तो परसेंट निकालने के लिए हम इसको हंड्रेड से सिर्फ मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी दस से दस, यानी दस बार में, यानी कि प्रॉफिट कितना होगा, प्रॉफिट, प्रॉफिट परसेंट यानी कि दस परसेंट, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। सवाल था क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात दिया हुआ दस अनुपात ग्यारह, दस अनुपात ग्यारह, यानी कोई वस्तु का दाम है दस रुपया, उसको हम बेच रहे हैं ग्यारह रुपया में, तो प्रॉफिट कितना होगा, एक रुपया। जब भी प्रॉफिट और लॉस होता है यानी कि हानि होता है वो हमेशा सीपी पे होता है, कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है, याद रखिएगा कॉस्ट प्राइस पे होगा, यानी कि एक रुपया प्रॉफिट हुआ तो किस पे हुआ, सीपी पे, यानी सीपी कितना था, दस था, दस पे हुआ एक, इसको परसेंट में बदलने के लिए हंड्रेड से गुना कर दिए तो कैंसिल हुआ तो दस परसेंट, यानी लाभ जो परसेंट है वो मेरा दस परसेंट, ये मेरा क्या हो जाएगा आंसर, यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सिक्स नंबर सवाल, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्स नंबर सवाल, ठीक है। सवाल बहुत अच्छा है, देखिए सवाल बोल रहा है दो प्राकृत संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है तथा उनका गुणनफल जो है यानी कि मल्टीप्लाई कितना है दो हज़ार एक सौ साठ है, तो उनमें सबसे छोटी संख्या क्या होगी, ठीक है। दो संख्या का अनुपात दे दिया हुआ है, ठीक है, और उनका गुणनफल दे दिया हुआ है इतना, तो उनमें सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है। देखिए तीन अनुपात तीन अनुपात पाँच में है, ठीक है, दो है, इसको हम क्या ले लेते हैं, इसको हम कर लेते हैं थ्री एक्स, इसको हम कर लेते हैं फाइव एक्स, ठीक है, थ्री एक्स फाइव एक्स ले लिए, ठीक है, कटेगा तो उतना ही आएगा, तीन और पाँच आएगा जब अनुपात में लीजिएगा तो। और इन दोनों संख्याओं का जो गुणनफल है इतना है, यानी गुणनफल यानी कि मल्टीप्लाई, यानी कि थ्री एक्स गुना फाइव एक्स इक्वल टू दो हज़ार एक सौ साठ है। कितना है, थ्री एक्स गुना फाइव एक्स इक्वल टू दो हज़ार एक सौ साठ। हम बहुत आराम आराम से बता रहे हैं, ठीक है, इसलिए आराम से सीखिए। अब यहाँ से काटिएगा तो देखिए पाँच से काटिए, पाँच से कितना बार में कटेगा, पाँच से पंचक बीस, एक पाँच या पंद्रह, एक पाँच दूनी दस, ठीक है, कितना आ जाएगा चार सौ बत्तीस। अब तीन से काटिए चार सौ बत्तीस कितना बार में कटेगा, तो देखिए यहाँ पे क्या बचेगा थ्री एक्स स्क्वायर, यानी three x square equal to चार सौ बत्तीस। आप ये थ्री से काटिए तो थ्री से कितना बार में कटेगा, थ्री एकम थ्री, चार तिया बारह, फिर एक बचेगा तो चार तिया बारह, यानी एक्स स्क्वायर इक्वल टू एक सौ चौवालीस। तो एक्स बराबर स्क्वायर है तो बराबर को उस साइड जाएगा तो क्या चढ़ेगा अंडर रूट, अंडर रूट एक सौ चौवालीस। आपको पता होगा कि बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस, ठीक है, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस यानी एक्स इक्वल टू बारह, ये मेरा क्या हो जाएगा आंसर, यानी कि एक्स का मान कितना आएगा, सॉरी एक्स का मान तो बारह आ गया, हमसे पूछ रहा क्या है सबसे छोटी संख्या क्या होगी। तो देखिए इन दोनों सबसे छोटी संख्या है थ्री एक्स, यानी कि थ्री एक्स क्या हो जाएगा, एक्स का मान बारह है तो बढ़ती है छत्तीस, यानी क्या आ जाएगा छत्तीस, ठीक है, यानी जो सबसे छोटी संख्या है छत्तीस आएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं दिया हुआ था, दो संख्या का अनुपात दिया हुआ था और उन दोनों का गुणनफल दिया हुआ था दो हज़ार एक सौ साठ, तो हम इसको थ्री एक्स ले लिए क्योंकि एक्स के फॉर्म में आ जाएगा आंसर, ठीक है, थ्री एक्स फाइव एक्स दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए, जब काटेगा तो एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस, एक्स बराबर चौवालीस, एक्स बराबर बारह, तो सबसे छोटी संख्या बारह तिया छत्तीस। अब यहाँ पे एक्स पुट कीजिए तो बारह तिया छत्तीस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सेवन नंबर सवाल, ठीक है। और एक बात और, सवाल बताने से पहले आप एक बार कॉपी में बना लीजिए, ठीक है, उसके बाद सवाल को सॉल्व कीजिए, ठीक है, तो ज़्यादा बेनिफिट होगा।
नेक्स्ट देखते हैं सेवन नंबर, ठीक है। सेवन नंबर सवाल बोल रहा है थ्री बटा फाइव पर पावर थ्री है, ठीक है। थ्री पर पावर फाइव माइनस सिक्स, बीच में आपको पता होगा मल्टीप्लाई होता है गुना, ठीक है, इक्वल टू थ्री पर पावर थ्री बटा फाइव पर power two x minus one, ठीक है, हो तो एक्स का मान क्या होगा। देखिए इसको बताने से पहले आप हम आपको एक फार्मूला बताते हैं। जैसे कि फार्मूला होता है कि ए पर पावर एम, ठीक है, फार्मूला होता है ए पर पावर एम गुना ए पर पावर एन। देखिए जब भी बेस समान हो, ठीक है, जब भी बेस समान हो और पावर अलग अलग हो, जब भी बेस समान हो, याद रखिए जब भी बेस समान हो और पावर अलग अलग हो तो पावर क्या होता है, जुड़ जाता है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर ए पर पावर एम प्लस एन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए पर पावर एम प्लस एन। जब भी गुना हो, बेस अलग अलग हो, सॉरी बेस समान हो और पावर अलग अलग हो तो पावर क्या होता है, जुड़ जाता है। अब जैसे देखिए ए पर पावर एम भागा ए पर पावर एन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए पर पावर एम माइनस एन। कैसे होगा देखिए, यहाँ पर देखिए ए पर पावर एम भागा ए पर पावर एन, आपको पता होगा जैसे कि भागा है यानी कि डिवाइड है, हमें इसको गुना में कन्वर्ट करना है, किस चीज़ में कन्वर्ट करना है, मल्टीप्लाई में। तो जब भी मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कीजिएगा तो गुना कीजिएगा तो ये जो ए पर पावर एन है ये बटा में आ जाएगा, ए पर पावर एन हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, ए पर पावर एन। यहाँ से क्या हो जाएगा, ए पर पावर एम बटा ए पर पावर एन। अब देखिए क्या है, बेस समान है तो यहाँ पे लिख सकते हैं ए पर पावर एम, ये जो एन है ऊपर चले जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस एन, यानी कि ये आएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे किए ए पर पावर एम भागा ए पर पावर एन, तो ए पर पावर एम माइनस एन, ठीक है। अब देखिए आपको एक चीज़ और आना चाहिए, जैसे कि हाँ, माइनस माइनस क्या होता है, माइनस गुना माइनस क्या हो जाता है, प्लस, ठीक है, प्लस गुना माइनस क्या होता है, माइनस, माइनस गुना प्लस क्या होता है, माइनस, ठीक है, प्लस गुना प्लस क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक है। ये भी आपको आना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे बेस क्या है, समान है, पावर अलग अलग है, तो क्या होगा, जुड़ जाएगा। यहाँ पे देखिए बेस समान था तो पावर जुड़ गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री पर थ्री तीन बटा पाँच पर पावर थ्री, और जब प्लस कीजिएगा फिर माइनस है, हमको जोड़ना है ना, ठीक है, जोड़ लेंगे बराबर तीन बटा पाँच पर पावर क्या हो जाएगा, टू एक्स माइनस वन। अब देखिए प्लस माइनस हमको क्या बताया था, प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे तो ऑलरेडी माइनस हो जाएगा, यानी कि थ्री पर power five three minus six बराबर तीन बटा पाँच टू एक्स माइनस वन। अब देखिए तीन में से माइनस सिक्स का कितना बचेगा, तो माइनस थ्री बचेगा, यानी कि थ्री पर पाँच माइनस थ्री बराबर तीन बटा पाँच टू एक्स माइनस वन। अब देखिए यहाँ पे भी दोनों बराबर बेस है, यानी जब भी बराबर हो बेस, ठीक है, यानी कि जब भी आधार बराबर हो तो पावर बराबर हो जाता है, ठीक है। क्या बराबर होता है? पावर। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं minus three equal to two x minus one. जब भी बेस यानी कि बराबर हो, ठीक है, थ्री तीन बटा पाँच, तीन बटा पाँच, तो क्या हो जाएगा, बेस ये जो पावर है ना वो दोनों समान हो जाएगा। तो माइनस थ्री है, बराबर की साइड लाएगी तो प्लस वन हो जाएगा, बराबर टू एक्स। यहाँ पर क्या होगा, माइनस टू बराबर टू एक्स, तो यहाँ पर एक्स, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बराबर होगा, आपको दिख रहा है ना नीचे, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस वन होगा, ठीक है। एक्स बराबर माइनस वन, टू की टू टू से कटेगा तो माइनस वन, यानी एक्स का मान कितना आ जाएगा, माइनस वन। यही तो हमसे पूछ रहा था एक्स का मान क्या होगा, ठीक है, कुछ नहीं था। यहाँ देखिए जब भी बेस समान हो, पावर अलग अलग हो, तो पावर क्या होता है, जुड़ जाता है। तो हम दोनों को जोड़ दिए, यहाँ पर जब जोड़ें तो यहाँ पर तीन बटा पाँच पावर कितना गया, माइनस थ्री, और तीन बटा पाँच power already two x minus one था। यहाँ पे देखिए दोनों बेस से समान था, जब भी बेस समान हो और पावर अलग अलग हो तो पावर समान हो जाता है, तो समान कर दिए। यहाँ से एक्स का मान कितना आ गया, माइनस वन, ठीक है, ये मेरा आंसर हो गया। आइए आप फार्मूला नोट कर सकते हैं, ठीक है। ए पर पावर एम गुने ए पर पावर एन, ए पर power M plus N, A पर पावर एम भागा ए पर पावर एन, ए पर पावर एम माइनस एन, ठीक है, आइए आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं एट नंबर सवाल, ठीक है। नेक्स्ट है एट नंबर सवाल, ठीक है। एट नंबर सवाल बोल रहा है दो संख्याएँ तीन अनुपात चार के अनुपात में है, उनका लासा यानी कि एलसीएम, लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है, लासा एलसीएम चौरासी है, कितना है, चौरासी, तो उनमें से सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, ठीक है। देखिए दो संख-, दो संख्याओं का अनुपात दिया हुआ है और लासा दिया हुआ है चौरासी, तो उनमें से बड़ी संख्या क्या होगी, उनका लासा, किनका लासा, तो इन दोनों संख्याओं का लासा पूछ रहा है, यानी कि जैसे कि तीन और अनुपात चार है ना, तो इन दोनों का लासा आप ही बताइए, तीन और चार का एलसीएम कितना होगा, तो तीन और चार का एलसीएम आप बोलिएगा सर बारह होगा, यानी कि उनका लासा है चौरासी, यानी कि बारह का वैल्यू दिया है, बारह का मान दिया है चौरासी, तो एक का मान कितना हो जाएगा सात, यानी कि बोलिएगा कैसे होगा, तो चौरासी बटे बारह यानी कि सात, ठीक है, क्या हो जाएगा सात, बारह का मान चौरासी है तो एक का मान सात हो जाएगा, चौरासी बटा बारह यानी कि सात, चूँकि बारह सते चौरासी, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, तो उनमें से बड़ी संख्या क्या होगी, अभी बताइए, इन दोनों बड़ी संख्या कितना है, चार है, तो एक का मान सा, सात है तो चार का मान कितना हो जाएगा, सात गुने चार यानी कि अट्ठाईस, ये मेरा आंसर हो गया, ठीक है। ये तो निकालना था, यानी बड़ी संख्या कितना था चार, तो बड़ी संख्या निकालना था, अट्ठाईस हो जाएगा, यहाँ ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। देखिए दो संख्या दिया हुआ था और इन दोनों का अनुपात दिया हुआ था चौरासी, यानी दो संख्याओं का अनुपात अभी बताइए तीन और चार का एलसीएम बारह, बारह का मान चौरासी तो एक का मान सात, तो चार का मान अट्ठाईस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर।
नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर सवाल। नाइन नंबर सवाल बोल रहा है, बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है। आ, लाभ और हानि का बहुत अच्छा सवाल देखिए। किसी निर्माता ने एक वस्तु का अंकित मूल्य पचास रुपया निर्धारित किया, ठीक है। एक निर्माता ने एक वस्तु का अंकित मूल्य यानी कि मेन प्राइस पचास रुपया निर्धारित किया तथा उसे बीस परसेंट का एक बट्टा देकर बेचा। बीस परसेंट का एक बट्टा देकर यानी कि छूट, डिस्काउंट देकर बेच दिया, सेल कर दिया, सेलिंग प्राइस कर दिया, ठीक है। यदि उसे पच्चीस परसेंट लाभ हुआ, प्रॉफिट कितना हुआ, पच्चीस परसेंट लाभ हुआ हो तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, यानी कि सीपी पूछ रहा है, यानी कि कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है, ठीक है। देखिए जब भी डिस्काउंट होगा ना तो हमेशा मेन प्राइस पे होता है, याद रखिए। जब भी डिस्काउंट देगा, जब भी छूट देगा तो हमेशा मेन प्राइस पे यानी कि अंकित मूल्य पे, ठीक है। मेन प्राइस यानी अंकित मूल्य, यानी कि अंकित मूल्य जितना दिया रहेगा उस पर हमेशा डिस्काउंट होता है। और जब भी प्रॉफिट और जब भी लॉस होगा तो हमेशा सेलिंग प्राइस पे, सीपी पे होता है, ठीक है। देखिए डिस्काउंट दे रहा है पचास रुपया पे कितना, तो बीस परसेंट छूट दे रहा है, यानी कि पचास रुपया पे कितना डिस्काउंट दे रहा है, बीस परसेंट छूट, यानी कि सौ से नीचे आएंगे, ठीक है, सौ से घटाएंगे बीस तो कितना आ जाएगा अस्सी परसेंट हटेगा तो हंड्रेड, यानी कि अस्सी बटा अस्सी परसेंट यानी अस्सी बटा सौ, ठीक है। काटिए यहाँ से, कितना बार कटेगा, पचास से सौ दो बार में, ठीक है, दो से अस्सी चालीस या एक चालीस। ये जो मेरा चालीस निकला है वो हमेशा सेलिंग प्राइस निकला है। क्या निकला है, सेलिंग प्राइस। देखिए जब भी डिस्काउंट देगा, ठीक है, मेन प्राइस पे, और जितना मान आएगा वो मेरा सेलिंग प्राइस होगा, तो ये चालीस मेरा है वो सेल प्राइस है, सेलिंग प्राइस, ठीक है। अब है यदि उसे पच्चीस परसेंट लाभ हुआ हो तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, पच्चीस परसेंट लाभ, प्रॉफिट पूछ रहा है। जब सीपी मेरा, एसपी मेरा चालीस दिया हुआ है तो यहाँ से हमको सीपी निकालना है, तो सीपी क्या हो जाएगा, सीपी चालीस, ठीक है, चालीस दिया हुआ, प्रॉफिट कितना पूछ रहा है, पच्चीस परसेंट, प्रॉफिट पूछ रहा है पच्चीस परसेंट, यानी कि हंड्रेड पे कितना पच्चीस परसेंट यानी एक सौ पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ से काटिए पाँच से, तो पाँच से काटिएगा कितना बार में, आठ बार में, पाँच से पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से चार बार में यानी कि आठ चक बत्तीस, यानी कि बत्तीस रुपया क्या हुआ, यानी कि क्रय मूल्य क्या था, तो क्रय मूल्य मेरा था बत्तीस रुपया, ठीक है। यहाँ ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। देखिए जब भी डिस्काउंट देगा तो हमेशा मेन प्राइस पे, जब भी लॉस और प्रॉफिट होगा तो सेलिंग प्राइस पे, याद रखिएगा, ठीक है। तो मेरा डिस्काउंट दे रहा था बीस परसेंट, तो मेरा अंकित मूल्य कितना था पचास रुपया, पचास रुपया पे बीस परसेंट डिस्काउंट यानी अस्सी बटा सौ यानी चालीस, जो मेरा चालीस निकला वो मेरा सेलिंग प्राइस है, यानी कि एसपी है, विक्रय मूल्य है, ठीक है। एसपी में कितना निकल गया, चालीस रुपया। अब एसपी पे यानी सेलिंग प्राइस पे बीस परसेंट लाभ हुआ, बीस परसेंट लाभ हुआ तो एक सौ पच्चीस, सॉरी पच्चीस परसेंट लाभ हुआ तो एक सौ पच्चीस बटा हंड्रेड, ठीक है, यानी कि बत्तीस रुपया, यानी सीपी मेरा कितना निकल गया, बत्तीस रुपया, ठीक है। ये मेरा आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं दस नंबर सवाल।
अगला सवाल देखते हैं, दस नंबर सवाल, ठीक है। सवाल नंबर है, किसी सवाल बोल रहा है किसी वस्तु को बेचने पर एक आदमी को उसके विक्रय मूल्य के 25% के बराबर लाभ होता है तो उसका लाभ परसेंट क्या होगा, ठीक है। फिर से देखिए सवाल को, देखिए सवाल को समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। सवाल एक बार समझ नहीं आया तो दोबारा पढ़िए, दोबारा समझ नहीं आया दोबारा पढ़िए, मतलब जब तक समझ में नहीं आया तब तक सवाल को पढ़ते रहिए, ठीक है। फिर से एक बार सवाल को पढ़ लेते हैं। किसी वस्तु को बेचने पर, ठीक है, एक आदमी को उसके विक्रय मूल्य के 25% के बराबर लाभ होता है तो उसका लाभ परसेंट क्या होगा, ठीक है। यानी विक्रय मूल्य के 25% के बराबर लाभ होता है, हमको विक्रय मूल्य नहीं पता, ठीक है, लाभ परसेंट पूछ रहा है। देखिए विक्रय मूल्य तो हमको पता नहीं है, तो विक्रय मूल्य यानी कि एसपी जो है, एसपी हम मान लेते हैं हंड्रेड, कितना मान लेते हैं, सौ मान लेते हैं, ठीक है, सौ मान लेते हैं। लाभ कितना हो रहा है, प्रॉफिट जो हो रहा है, प्रॉफिट, प्रॉफिट यानी पी मतलब प्रॉफिट कितना हो रहा है, पच्चीस, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि पच्चीस प्रॉफिट हो रहा है। आप हमको ये बताइए, जब एस पी हमको सौ है और पच्चीस रुपया प्रॉफिट हो रहा है तो सी पी कितना हुआ होगा, कॉस्ट प्राइस। तो आप बोलिएगा सर सी पी हो रहा होगा पचहत्तर। कहिए कैसे, जब कोई वस्तु का दाम है पचहत्तर रुपया, ठीक है, अब देखिए यहाँ से, जब कोई वस्तु का दाम है पचहत्तर रुपया और उसको हम बेच रहे हैं सौ रुपया में, जब कोई वस्तु का दाम है पचहत्तर रुपये, जब बेच रहे हैं उसको सौ रुपये में, प्रॉफिट कितना होगा, पच्चीस रुपये प्रॉफिट होगा। इसलिए प्रॉफिट कितना है, पच्चीस रुपया, यानी कि मेरा सीपी जो है सही है कि पचहत्तर रुपया होगा, ठीक है। यानी कि कॉस्ट प्राइस जो वस्तु का कीमत है वो पचहत्तर रुपया है, उसको हम बेच दिए सौ रुपया में, तो प्रॉफिट कितना होगा, पच्चीस रुपया, ठीक है। तो बोला तो लाभ परसेंट क्या होगा, यानी कोई वस्तु का दाम है पचहत्तर रुपया, उसको बेचे सौ रुपया में, तो लाभ कितना हो रहा है, पच्चीस, पच्चीस से ना लाभ होगा, तो कितना में, तो हम आपको क्या बताए थे, जब भी प्रॉफिट और जब भी लॉस होगा तो हमेशा सीपी पे होगा, किस पे होगा, कॉस्ट प्राइस पे, सीपी पे। तो सीपी मेरा कितना है, पचहत्तर है, तो पच्चीस बटा पचहत्तर, पचहत्तर में पच्चीस लाभ हो रहा है, ठीक है। परसेंट निकालने के लिए हंड्रेड से गुना कर दीजिए, पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी कि सौ बटा तीन, तो इसको लिख सकते हैं हम तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट। ये मेरा आंसर हो गया, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट किसमें है, तो डी में, ठीक है। देखिए सीपी हमको पता नहीं था, तो सीपी हम निकाल दिया, इसके ये दोनों दिया हुआ था, यानी कि सीपी हम मान लेते हैं सौ, लेट एसपी कितना दिया हुआ, एसपी मान लें हंड्रेड, और हमको प्रॉफिट दिया रहा, दे रहा था कितना, पच्चीस, यानी कि प्रॉफिट कितना दिया, पच्चीस दे रहा था, लिख दिए। जब कोई वस्तु का दाम है, जब कोई वस्तु को हम बेच रहे हैं सौ रुपया में, ठीक है, और मेरा प्रॉफिट हो रहा है पच्चीस रुपया, तो स्वाभाविक है उस वस्तु का कीमत होगा पचहत्तर रुपया। जब उस वस्तु का कीमत होगा पचहत्तर रुपया, उसको हम बेचेंगे सौ रुपया में, तो प्रॉफिट पच्चीस रुपया होगा, ठीक है। और प्रॉफिट कितना हो रहा है, रियल में प्रॉफिट हो रहा है पच्चीस रुपया, कितना में, पचहत्तर में, तो गुना हंड्रेड, पच्चीस तीन पचहत्तर, सौ बटा तीन यानी तैंतीस गुना बटा तीन परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आप ग्यारह नंबर सवाल, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं ग्यारह नंबर सवाल, ठीक है। अभी हम दो सवाल करेंगे, एक ग्यारह नंबर और एक बारह नंबर सवाल, ठीक है। ये मेरा क्या है, जीरो है, ठीक है, जीरो पॉइंट है, ठीक है। देखिए सबसे पहले ग्यारह नंबर सवाल देखते हैं। ग्यारह नंबर सवाल बोल रहा है जीरो पॉइंट जीरो नाइन, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो नाइन का वर्गमूल क्या होगा। ये मेरा चार ऑप्शन है। तो देखिए जब भी वर्गमूल निकालने के दे तो इसको क्या करेंगे, अंडर रूट कर देंगे, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो नाइन। अब आपको बोल रहे कि एक सौ चवालीस का वर्गमूल कितना होगा, तो इसको आप अंडर रूट कीजिएगा, तो आपको पता है कि बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस होता है, तो यानी कि बारह हो जाएगा, ठीक है। तो उसी तरह से जीरो पॉइंट जीरो नाइन का वर्गमूल क्या होगा, पॉइंट देकर घबराइए नहीं, ठीक है, पॉइंट देकर घबराना नहीं है, वर्गमूल है तो इसको अंडर रूट चढ़ा दीजिए। अब इसको तोड़िए आप, तो किस चीज़ में तोड़िएगा, देखिए अंडर रूट पॉइंट के बाद कितना है, दो है, तो नौ बटा कितना हो जाएगा, दो जीरो दे, दो जीरो देंगे, यानी एक पर डबल जीरो। आपको पता होगा तीन का स्क्वायर नौ, यानी तीन बाहर कितना निकल गया, दस, तो तीन बटा दस यानी कि जीरो पॉइंट थ्री, ये मेरा क्या हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। वर्गमूल निकालना था तो अंडर रूट चढ़ा दिए, पॉइंट के बाद जितना जीरो है, यानी कि पॉइंट, पॉइंट के बाद कि, कितना अंक है, दो को, तो दो जीरो, यानी एक नौ बटा कितना हो जाएगा, सौ हंड्रेड, तीन का स्क्वायर नौ, दस का स्क्वायर हंड्रेड, तीन बटा दस यानी तीन बाहर आ गया, दस बाहर आ गया, ठीक है। अब देखिए तीन बटा दस यानी जीरो पॉइंट थ्री, यानी ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए बारह नंबर, ठीक है, बारह नंबर है zero point zero zero one, इसके पावर रेकरिंग है, क्या है, इसको बोलते हैं रेकरिंग, ठीक है। जब रेट, रेकरिंग चैप्टर पढ़ाएंगे ना तब हमको डिटेल से बताएंगे, अभी फिलहाल जितना है मैं उतना बता देता हूँ। बराबर क्या होगा, यानी कि चार गो ऑप्शन में क्या होगा, हम आपको जितना भी सवाल बताए हैं टोटल सवाल पूछा हुआ था, ठीक है। Zero point zero zero one पर रेकरिंग है, बराबर क्या होगा, ठीक है। देखिए जब भी रेकरिंग हटेगा ना, जब भी रेकरिंग हटेगा तो देखिए यहाँ पे zero point zero zero one की पावर तीनों पे रेकरिंग है, जितना पे रेकरिंग रहेगा उतना बटा नाइन में आएगा, यानी कि ऊपर कुछ नहीं बचेगा तो सिर्फ एक बचेगा, ठीक है। एक बटा कितना पर रेकरिंग है, एक दो तीन, यानी तीन को नाइन लिख दीजिए डायरेक्ट, ये मेरा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी।
जब हम आपको रेकरिंग पढ़ाएंगे तो और डिटेल से बताएंगे, फिलहाल अभी इतना देख लीजिए, जितना पे पावर रेकरिंग हो उतना नीचे नाइन आ जाएगा, ठीक है। कितना था, एक दो तीन पर था तो तीन को नाइन, यानी एक बटा नौ सौ निन्यानवे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही रहने दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है, Practice Set 9 के साथ और पूरा जोश के साथ। जितना भी सवाल बताएं पूरा प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। कॉपी पे लिख के बनाइए, बत-, बताने से पहले, ठीक है, आप उसको एक बार कॉपी पे खुद से सॉल्व कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।